सब्सक्राइब करें संस्कार टीवी को और हमारे वीडियोज को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को तबाना न भूलें यमुना का तठ और उस यमुना के तठ पर चिरकाल से प्रतिक्षा की जा रही थे कंज का एक कठोर शाशन कूट शल तोशर चारूर मुस्टिक जोनने पुरी प्रजा को अस्त व्यस्त कर रहा है कूट करते बाट के रखना कुछ लोग बाट के रखते हैं कूट करते हैं बाट देना भाशा के नाम पर क्षेत्र के नाम पर अंचल के नाम पर जिसे फिरका परस प्रफकता वादी जो को शक्तियां होती हैं अपनी हित के लिए समाज को बांट देते हैं कूट तो गंस के जो पांच मित्र थे उनमें पहला था कूट दूसरा था शल शल करते हैं चुभन सी रहे इन सिकेरोटी रहे प्रजा को थोड़ा भैसा कुछ असुरक्षा सी रहे जाये और जब लंबे लंबे लोग नापते हैं और जब हाथ लगता है तो रुमाल हाथ नहीं आए बहर कुछ लोग इतने लंबा नाप भी नाप hani भिनी आ याइए इसका नाम में तो शल कूट शल तो शल एक चाडूर करते कि हम केवल आपका हित कर सकते हैं और कोई नहीं तो प्रजा को ऐसा विश्वास दिला देना कि तेरा हित कोई और कर सकता तुम मैं करूंगा और वो कभी उसका हित न करें हितेशी जैसा बोध करा है कूट, शल, तोशल, चाडूर और राजनिती का पांचमा हिस्सा मुष्टिक अपनी मुठी में रखो निकलने ना पाए आदमी उसे अपने पांस रखना तो ये पांस जो मित्र थे कंसके, कूट, शल, तोशल, चाडूर, मुष्टिक उन्होंने पिता को कारा क्रह में डाल दिया पिता की सारी संपता च्छीन लिए पिता असहाए, निसहाए, निरुपाए और अत्यंद गलानी के साथ के, देखो, मेरे पुत्र ने समर्थ होकर मेरे माथे का मुकुट च्छीन लिया अरे ब्रद्ध होकर, ब्रद्धावस्था में हम माता पिता को अश्रू देंगे, उन्हें पश्छाताब देंगे तो कुछ इस तरह से एक दुष्ट कंस निकला कि उसने अपने पिता की जंपदा च्छीन कर, उन्हें के माथे का मुकुट च्छीन कर, काराग्रह में डाल दिया अग्रसे अंगो ये कहकर, कि इस प्रजा का संचालन मैं करूगा संसकार, संसकार संसकार, the channel of India, हमारी संस्कृती, हमारी विरासर